एक नया दिन और एक नया वीडियो आज की इस वीडियो में हम मारुति सुजुकी के उस कार के बारे में बात करने वाले हैं जो बहुत सालों से चली आ रही है जिसने मारुति सुजुकी की सुजुकी को छोटे हैजबेक सेर्प्रमेंट में एक अलग सी पहचान दी तो जी हाँ वो कार है मारुति सुजुकी की बल्योनो मारुति सुजुकी एक ऐसी कमपणी है ये तो इंडिया के सबसे बड़ी कार मेरुख है चरिंग कमपणी है और साथ साथ एक ऐसी कमपणी है जो डिजाइन के साथ बहुत एक्सप्रिमेंट करती है आपको पता ही होगा कि जब Swift के साथ इन्होंने डिजाइन में कुछ चेंज किया था तो अब Swift बहुत ज़्यादा एक लेवल अप एक बहुत अच्छा पॉपुलर कार बन गई थी इसी तरह इन्होंने मालोकती बलोनों के साथ भी एक नाय एक्समेवन किया है एक नया डिजाइन दिया है उसको एक नया इंडियर दिया है इंजिन ओप्संस दिये है तो क्या है और एक जो खास फीचर इसमें दिया गया है जो मालोकती सुझुकी की किसी भी कार में पहली बार है तो सभी जानेंगे इस वीडियो में ये सब जानने के लिए आपको हमारे साथ ये वीडियो पूरा देखना पड़ेगा तो hello everyone my name is Abhishek Bas for welcome back to my channel Clashions नए होतो चैनल को subscribe कर देना और साथ में bell icon भी दबा देना तो किसी भी details में जाने से पहले मैं एक कुछ-कुछ खास बाते बतातेता हूं जैसे मानुती बेलोनों चार वेडियन में launch होती और 6 color option आपको इसके साथ मिली जाएंगे जिसकी सूरवाती जो कीमेत है 6 लाग से स्टार्ट होगी ये कार और 10 लाग तक के अंदर आपको इन मिली जाएगे मतलब इसका प्राइस जो वैरी करेगा 6 लाग से 10 लाग के बीच और ये नेकसा के सूरूम के द्वारा आप देस में बेचे जाएंगे और एक बात है जो पचीस हजार यूनिट पहले ही बुकिंग हो चुकी इस कार की 10,000-11,000 का तोकर मनी के साथ इसको आप बुक कर सकते तो इसका बुकिंग तो हो चुका इसका डेलिविरी स्टार्ट हो गया है तेस फड़वरी से तो जो भी बलोनो लवर है तो रेडी हो जाए कि बलोनो बहुत जल्द आपके पास आने वाली है नई मारोती बलोनो में जहां तक exterior design की बात है तो आपको इसमें एक नया ग्रिल मिल जाएंगी जो पुराने बलोनो आपने देखा होगा तो उसमें जो फ्रंट ग्रिल है वो अब चेंज कर दिया गया है नया बलोनो में इसमें आपको एक नई ग्रिल देखने मिल जाएंगी LED headlamps है LED DRLS है LED fog lights है और 16 इंच का dual 10 अलवर विल्स भी आपको इसके साथ मिल जाएंगी उसके साथ साथ UV cut glass LED tail light और new front और rear bumpers भी आपको नई बेलोनों में एक शांदार देखने मिल जाता है नई बेलोनों में भी पुराने model में इस्तिमाल किये गये 1.2 लीटर के dual jet petrol engine है वही यूस किया गया है यह engine 89 HP का power और 130 Nm का torque आपको देती है इसमें idle start stop function जैसे 5-speed manual और AGC gearbox से साथ यह गारी आपको मिल जाएगी मारोती बेलोनों 2022 में आपको जो मैंने खास features बोले थे जो मारोती Suzuki के किसी भी कार में पहली बार आपको देखने मिल जाएगा वह है head up display और 360 view camera जैसे आधुनिक technology से यह कार आपको देखने मिल जाएगी इस segment में पहली बार किसी भी कार में यह features दिये गये है head up display एक आकरशक और सुरक्सित drive का जो feel है आपको देगी और जबकि 360 view camera चारो तरफ के एक 3D view आपको देगी जो सुरक्सित parking और पतली जगा होती है जो जिसके घर थोड़े से पतली जगा में जहां से आपको गारी गुजारना पड़ता है उसका view सुरक्सित आप उधर से निकल सके इसको आपको capable बनाती है का बेलोनो 2022 में कई safety feature के साथ launch हिये जाएंगे इस मारूती सुजु की बेलोनो में जैसे head up display मिलता है उसी तरह पहली बार इसमें suzuki connect भी दिया गया है इसमें आपको 9 इंच का smart play studio touchscreen मिलता है infotainment system जिसमें आप apple carplay android auto suzuki connect जैसे features इसमें है head up display तो आपको मिलता है cruise control rear ac vanes height adjustable driver seat automatic climate control and six airbags मतलब इस कूड़ा कार बहुत सुरक्सित है और feature loaded भी है तो यही था नाया मानोती suzuki balono 2022 अगर आप first hand user है आप अगर decision ले रहे हैं कि मुझे कार इलनी है और hatchback की तरह आप रूप कर रहे हैं तो मानोती suzuki balono आप ले सकते हैं अगर मानोती suzuki balono के भाड़े में जानना है तो इंडिया में किसी सबी पूछ दीजिए वो बता देंगे कि बल्लोन कितनी बड़ी suzuki balono interior अच्छी लगी या exterior अच्छी लगी या कौन से feature से लगे जो unique है और जो useful है यह हमें comment करके जरूर बता है बुले ना comment हम हर comment का रभाब आपको देंगे अगर वीडियो अच्छी लगी है हमारा जो information वह आप तक पहुंची है तो वीडियो को like करके जाए शेयर करें ज साथ शेयर का अब टक के लिए stay safe, stay motivated always, stay tuned for more updates, thank you for watching